दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Manipur में नीट एग्जाम हो चुका है और अब neet 2023 की एक्सपेक्टेड CutOff की जो पिक्चर है वो करीब करीब क्लियर हो चुकी है। इस चीज़ को बताने के लिए मैं इन पांच, इन तीन पॉइंट्स का सहारा लूंगा। नंबर वन कि general factors for considering the NEET 2023 expected cut off and normalisation. Normalisation इसीलिए जरूरी है क्योंकि फॉर एग्जांपल एनटीए ने जेई मेंस और जेई एडवांस और उसके साथ साथ सीयूईटी तक के लिए नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला निकाल लिया है, लेकिन नीट के लिए इन्होंने अभी तक नहीं निकाला है। दूसरा है previous year analysis. Previous year question की टफनेस क्या थी, कौन सा सब्जेक्ट टफ था, कौन सा सब्जेक्ट टफ नहीं था, इनफैक्ट कि प्रीवियस ईयर की CutOff क्या रही थी, और साथ साथ expected cut off for NEET 2023। अब पॉइंट्स टू नोट, सबसे पहला चीज कि NEET paper analysis versus last two year toughness level. पिछले साल की अगर हम बात कर लें तो फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री की जो क्वेश्चन थी वो पाताल लोक में थी, यानी बहुत ईजी थी वो क्वेश्चन। अब ये दोनों, ये दोनों पेपर जो थे इसके क्वेश्चन, ये दोनों सब्जेक्ट के क्वेश्चन बहुत ईजी थे, जिसके कारण बच्चों ने जम के मार्क्स बटोरे और इस साल सारे पेपर जो थे वो ईजी थे। जबकि पिछले साल बॉटनी, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक लेंदी पेपर में कैलकुलेट हुआ था। साथ साथ रीनीट, पिछले साल आपको अगर याद हो तो गंगानगर में एग्जामिनेशन हुआ था नीट का, और गंगानगर में क्वेश्चन की लेवल जो थी वो करीब करीब सेम ही थी, या अगर और ज़्यादा कहें हम लोग तो वो ज़्यादा टफ था। लेकिन इस बार जो Manipur की पेपर हुई है वो नीट के हिस्ट्री में सबसे ईजी पेपर है, that is the easiest paper in NEET history. अब ये दोनों पॉइंट्स इंडिकेट करते हैं कि नीट में जो कह सकते हैं CutOff जो neet 2023 की होने वाली है वो स्लाइटली ज़्यादा होगी। कंपटीशन अमॉन्गस्ट स्टूडेंट, मैं इसको काट के ही चलता हूँ। रीज़न ये है कि हर साल बच्चे तो भरते हैं ज़्यादा, लेकिन पढ़ने वाले बच्चे उतने ही होते हैं। Number four is increase in seat. अब इसके दो मतलब कह सकते हैं दो पहलू हैं। पहला पहलू ये है कि आप जानते हैं कि 40 मेडिकल कॉलेजेस जो हैं उनको डी रिकॉग्नाइज किया गया है और 150 से ज़्यादा पे तलवार लटकी हुई है एनटीए की, सॉरी nmc की। अब जानने वाली बात यह है कि इसमें most of the time private और डीम्ड मेडिकल कॉलेजेस हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं फॉर एग्जांपल असम, जहाँ की 3 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं और उड़ीसा में एक मेडिकल कॉलेज, पुडुचेरी में एक मेडिकल कॉलेज, जहाँ की ये, ये सभी जो मैं बता रहा हूँ ये गवर्नमेंटल मेडिकल कॉलेज है जिनको डी रिकॉग्नाइज किया गया है। लेकिन इसके साथ साथ nmc ने ये भी कहा है कि उसी स्टेट में जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर एक बिल्डअप होगा उसको हम फिर से इंफ्रा वहाँ पे डेवलपमेंट करेंगे और उसी कॉलेजेस में हम सीट्स बढ़ाएंगे। यानी सीट्स तो घटने वाली किसी भी रीज़न से नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग देखे थे पिछले वाले वीडियो में कि रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स के अनुसार कि कंटिन्यूअसली जो डॉक्टर्स की नंबर्स हैं इट इज़ वेरी लो। मतलब अगर कह सकते हैं कोई भी डेवलप्ड कंट्री में हर एक हज़ार लोगों पे दस डॉक्टर या या नौ डॉक्टर के करीब है, जबकि इंडिया में दस हज़ार लोगों पे चार डॉक्टर हैं। मतलब ये एक शर्मनाक बात है। तो सीट्स तो इंक्रीज होंगी ही, घटने वाली बात भी नहीं है। और दूसरा पहलू ये भी है कि nmc बिल जो आया था, बहुत सारे स्टेट्स ने उसको, उस पर बहुत कॉन्शियसली काम भी किया और बहुत सारे लोगों ने इम्प्लीमेंट भी किया है। फॉर एग्जांपल बिहार और मध्य प्रदेश का एग्जांपल ले लें तो बिहार में तो गवर्नमेंट ने ये भी तय कर दिया है कि कौन से मेडिकल कॉलेज की कितनी फ़ी होगी। उन्होंने फ़ी तक एक सेट कर दिया। It is approximately fifty thousand in Bihar. यानी आप किसी भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन कराइए जाके, आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में एडमिशन हो जाएगा चारों साल के लिए नीट के स्कोर पे। अब यहाँ फ़ायदे भी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर भी इनके पास है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो सीट्स तो बढ़ेंगी ही। उसके अलावा बात करें कि performance of candidates, maximum candidates जो कि पिछले साल कम स्कोर कर रहे थे, इस बार जेन्युइनली उनके स्कोर बढ़े हैं। आप अगर कोई आपके कंटेक्ट में कोई टीचर हो तो आपको ये बता सकता है कि परफॉर्मेंस कैंडिडेट का इम्प्रूव हुआ है। और जो नॉर्मल, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा पढ़ रहे थे, मैं उनकी बातें कर रहा हूँ जो कि एक बिलो एवरेज लोग थे, उनकी इस बार नीट में स्कोर कहीं ना कहीं ज़्यादा है। तो ये सभी बातें इनकी कह रही हैं कि नीट की जो कट ऑफ है वो ज़्यादा जाने वाली है as compare to last year, लेकिन बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होता है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो मैंने बताया था, इसके बारे में कोई बात नहीं करता, वो है नॉर्मलाइजेशन। पिछले मैं कह सकता हूँ कि नीट जब से हो रहा है, नीट दो हज़ार सोलह से हो रहा है, 2016 से कंटिन्यूअसली नीट हो रहा है, 2016, 17, 18, 19 और 19 में आती है एनटीए और तब सीबीएसई से एनटीए को हैंड ओवर कर दिया जाता है नीट। अब इसमें देखने वाली बात ये होती है कि नीट जब, जब, जब तक सीबीएसई नीट को कंडक्ट कराता था तब तक, तब तक हर साल दो बार पेपर होते थे। इनफैक्ट उससे पहले अगर हम 2011 और उसके बाद की बात करें तो पेपर ही लीक होता रहता था, तो कंटिन्यूअसली दो तीन चार बार नीट होता था। और इसके बाद क्या कहते हैं कि फॉर एग्जांपल कि जब 2019 आया उसके बाद से जेन्युइन रीज़न के कारण नीट दो बार कंडक्ट हो रहा है। लेकिन मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाह रहा हूँ कि नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन क्या ज़रूरी नहीं है? क्या उन बच्चों के लिए ज़रूरी नहीं है? अगर फॉर एग्जांपल दो बच्चे मेरे सामने खड़े हों, मैंने एक को टफ पेपर दिया और एक को ईजी पेपर दिया, तो भले ही एक बच्चा ज़्यादा मेरिटोरियस हो और एक बच्चा कम मेरिटोरियस हो जिसको हमने ईजी पेपर दिया है, क्या हम दोनों को एक समान रूप से जज नहीं करेंगे? क्या हम अगर दोनों को डिफरेंट पेपर थमा रहे हैं तो उसे जजिंग कहेंगे क्या? तो एग्जामिनेशन बॉडी की ये सबसे प्राइमरी जिम्मेदारी होती है कि वो किसी भी आ, मैं कह सकता हूँ कोई भी एग्जामिनेशन कंडक्ट कर रहे हैं तो आप एक प्रॉपर जजिंग कैपेबिलिटी लाएं। तो नॉर्मलाइजेशन लाना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मलाइजेशन पता नहीं क्यों नहीं आ रहा है। और एनटीए ने जब सबके लिए एक फार्मूला निकाल ही लिया है तो नीट के लिए भी निकाल लें, इसमें क्या प्रॉब्लम है? नीट में भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ही आते हैं जैसे जेई में आते हैं।
अगर हम NEET 2022 की देखें पेपर, तो उसमें कट ऑफ जो गई थी स्ट्रे राउंड की cut off, it was for general 596, OBC के लिए 596 और EWS के लिए it was 595, SC ST के लिए 454 एंड 423 रिस्पेक्टिवली। इस साल अगर हम देखें तो नीट की कट ऑफ जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 600 टू 610 जा सकती है general के लिए, EWS के लिए 605 जा सकती है प्लस माइनस 10, OBC के लिए भी 605 प्लस माइनस 10, sc के लिए 460 प्लस माइनस 10 और st के लिए 430 प्लस माइनस 10। अब जो भी मैं बता रहा हूँ it is expected, it is an probability, but it is based on the solid, I can say solid methodology. तो ऐसा नहीं है कि आ, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हवा में बनाई गई। मैंने आपको एक एक चीज़ बताया, नॉर्मलाइजेशन बताया, उससे पहले बताया कि कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं और उन सभी के बेसिस पे एक प्रिडिक्टिव कह सकते हैं, एक जेन्युइन प्रिडिक्शन लगाई गई है। अभी अगर आपके 610 से ज़्यादा स्कोर्स आ रहे हैं, मैं कह सकता हूँ 615 के अप्रॉक्सीमेट स्कोर आ रहे हैं आपके, तो मैं बहुत कह सकता हूँ अच्छे से कि you are, you will come with the flying colours, कि आप जीत के ही वापस आएंगे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि मतलब कि आप पीछे छूट चुके हैं, आप रेस में हैं, बहुत अच्छे से रेस में हैं। 610 लाना बहुत मजाक की बात नहीं होती है। तो 610 अगर आपके आ रहे हैं तो you are in a safe zone. और उसके अतिरिक्त अगर मैं बात करूँ EWS के लिए, OBC के लिए, sc के लिए, st के लिए, सारे स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं कि ये सारे कट ऑफ्स हैं। तो बेसिकली आज के वीडियो में मैंने आपको इतना बताया कि NEET 2023 की कट ऑफ क्या रहने वाली है। इसके साथ साथ अगर आपकी नीट में कम स्कोर आ रही है और आप डीमोटिवेट हैं कि अगले साल के लिए करें या ड्रॉप ले लें या पार्शियल ड्रॉप कंसिडर करें, मुझे लगता है कि अगर आप अभी तक आपने दिमाग लगा लिया होगा कि आपको ड्रॉप लेना है या नहीं लेना। अगर आपको ड्रॉप नहीं लेना है और आपको प्रिपेयर करना है तो मेरे अनुसार 90 डेज़ में आप पहले एनसीईआरटी खत्म कीजिए, मतलब सबसे पहले विजन कीजिए, फिर revision, and thereafter we will go for the M C Qs and P Y Qs and mock test and all. तो सबसे पहले इसके लिए हमने रखा है कि 90 डेज़ प्लान। इसमें हमने डे 1 से लेकर डे 90 तक टॉपिक वाइज शेड्यूल बना के रखा है। डेली टॉपिक वाइज आपको टारगेट मिलता है, उस टारगेट का टेस्ट होता है, उसी टारगेट से पी वाई क्यूज भी रहते हैं। तो बेसिकली ये होता है। अब इसमें स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि डेट जो है वो जून 1 से शुरू हुआ है। बहुत सारे बच्चे जिन्होंने इनरोल किया था, अप्रॉक्सीमेटली 139 बच्चों ने इनरोल किया है। तो जिन बच्चों ने इनरोल किया था इस कोर्स में, इसकी फ़ी केवल एक हज़ार रुपये है। तो जिन्होंने भी इनरोल किया था इस कोर्स में, उनकी ये प्रॉब्लम थी कि सर बेसिकली हो क्या रहा है कि पिछले साल भी हमारी जो बेसिकली मैथ फिजिक्स में मार्क्स इसलिए कम आ रहे हैं क्योंकि बेसिक मैथमेटिक्स जो है, जिसमें वेक्टर्स आ जाते हैं आपके, अलजेब्रा, कैलकुलस, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी बहुत वीक रह जा रही है। तो मैंने कहा कि ठीक है, इसके लिए प्रिपरेशन के लिए टाइम ले लेते हैं हम लोग। और हमने 10 डेज़ जो थे, 10 टू 12 डेज़, क्योंकि इसमें बच्चों का दिमाग जो है बेसिकली आपाधामी में ही निकल जाता है, रिजल्ट आने वाले हैं, काउंसलिंग होने वाले हैं, इधर उधर की बातें, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो 10 टू 12 डेज़ हमने कहा कि चलो लीव भी ले लेते हैं और एक तरीके से हम लोग बेसिक मैथमेटिक्स इन सभी समय में कवर भी कर लेंगे और उसके बाद हम लोग जम के लगेंगे, 10 से 12 घंटे 15 घंटे हर दिन पढ़ेंगे और फिर सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करेंगे। अब ये नहीं कि सिलेबस मई में कंप्लीट हो रहा है और हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं कि अरे अभी तो कल तो एग्ज़ाम देने जाना है और अभी तक सिलेबस नहीं ख़त्म हुआ है। तो ये नहीं करना है कि अगर होटल खोले हैं तो जब सामने से ग्राहक आए तो तभी जाके हम लोग खाना बना रहे हैं या तभी जाके हम लोग सब्जी उगा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें कंप्लीट बहुत पहले करना है, बार बार रिवीजन करना है। जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस में आपकी स्वेटिंग होगी, आप उतने ही वो स्वेट्स जो होंगे ना, वो मतलब कहते हैं ना कि जब जब सोना तपता है तब वो कुंदन बनता है। तो तपकर ही हमें आगे बढ़ना है और उसके लिए बार बार हमें सेफ जोन में जाने की ज़रूरत नहीं है कि थ्योरी पढ़ ली। Reverse engineering is the best method. पहले पहले किसी चीज़ को पढ़ना, उसके बाद सीधे वहाँ से क्वेश्चन बनाना। और जब क्वेश्चन का किसी कंसेप्ट आपको नहीं बने, फॉर एग्जांपल कि मैं कह सकता हूँ कि कंडक्टर कैपेसिटर का अगर कोई कंसेप्ट आपको नहीं आता है तो उसे पढ़ना, जब आप उसे पढ़ते हैं या उस टाइप के क्वेश्चन लगाते हैं तभी जाके हो पाएगा। बाकी थ्योरी कितना भी पढ़ लोगे, फेराडे कांस्टेंट इक्वल्स इतना, ठीक है, वो सबको आता है, वो सबको आता है। और अभी नीट का पैटर्न देख लो आप, नीट में मैक्सिमम क्वेश्चन जो होते हैं वो सीधे फार्मूला बेस्ड डाल रहे हैं। तो ये वाले वीडियो में आपको इसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। ये वीडियो का थंबनेल रहेगा, complete NEET 2020 in NEET complete NEET 2024 syllabus in 90 days. तो ये वाला आप देख लेना। The fee is approximately one thousand rupees. तो एक हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट आपकी कहीं से बेकार नहीं जाएगी। It is the best investment for your life. और इससे हम जैसे लोगों को एक तरह से सपोर्ट भी मिलता है जो कि नए आए हैं ऑफलाइन से ऑनलाइन में। तो बेसिकली बच्चों, आज की इस वीडियो में हम इतने ही बातें करेंगे। अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायोलॉजी की जितनी भी क्वेश्चंस थी वो सारी की सारी एन सी ई आर टी से आई है। हम उसका रेफरेंस देखेंगे और कुछ टॉपर इंटरव्यू भी करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल कुछ नए चीज़ के साथ इस एक्साइटिंग चैनल में। चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you, God bless you.